नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं the Protestant reformation के बारे में। Protestant Reformation जो था वो सिक्सटीन सेंचुरी में ईसाई धर्म में होने वाला एक बहुत बड़ा धार्मिक सुधार आंदोलन था, जिसने पूरे के पूरे ईसाई धर्म की तस्वीर बदल के आने वाले समय में रख दी। तो ये प्रोटेस्टेंट जो शब्द है ये बना है प्रोटेस्ट से, और प्रोटेस्ट का मतलब आप जानते हैं होता है विद्रोह। तो ये विद्रोह किसके खिलाफ था? आप जानते हैं पुराने समय में मेडाइवल पीरियड में जो Catholic Church था, जिसको Roman Catholic Church भी कहते थे, उसकी डोमिनेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। ये मैंने आपको पिछले वीडियोज जो थे उनमें भी पढ़ाया है, जब हम डार्क एज ऑफ यूरोप के बारे में पढ़ रहे थे कि जो पूरा का पूरा जो चर्च था उसकी जो डोमिनेंस है, उसकी पॉलिटिकल पावर हो चाहे उसकी रिलीजियस पावर हो, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। तो उस समय कुछ फिफ्टीन और सिक्सटीन सेंचुरी के समय में, जो कि रेनेसां का पीरियड भी चल रहा था, उस समय कुछ धार्मिक सुधार आंदोलनकारी आए और उन्होंने चर्च की सत्ता को, चर्च की डोमिनेंस को एक तरीके से चैलेंज किया और उसके बाद उसके काम करने के रवैये के ऊपर सवाल खड़े किए, जिसकी वजह से एक लंबा कॉन्फ्लिक्ट चला। एक तरफ वो लोग थे जो कि कैथोलिक चर्च को सपोर्ट करते थे और दूसरी तरफ वो लोग थे जो कि इस धार्मिक सुधार आंदोलन को सपोर्ट करते थे, जिसके बाद अंततः एक लंबी लड़ाई के बाद जो है Christianity में एक बहुत बड़ा डिवीजन हुआ, जिसको कहते हैं क्रिश्चियन डिवीजन या Protestant Reformation, जिसमें क्या होता है कि पुराना जो चर्च का जो तरीका था उसके जो फॉलोअर्स थे उनको कैथोलिक रिलीजन के लोग माना गया, और जो इस reformation के बाद इस फिलोसॉफी को बिलीव करते थे, जिसकी हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो उनको प्रोटेस्टेंट कहा जाता है। तो Christianity के बारे में हम वैसे तो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, क्रिश्चियन धर्म क्या है, इसकी फाउंडेशन कैसे रखी थी जीसस क्राइस्ट ने, उनकी टीचिंग्स क्या है, उनकी लाइफ के बारे में भी हमने पूरा अध्ययन किया है और पूरा का पूरा एक विस्तारित रूप में हमने क्रिश्चियन धर्म को समझने की उस वीडियो में कोशिश करी है। तो अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा एक डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि क्रिश्चियन धर्म में क्या कुछ बदलाव टाइम के साथ साथ हुए हैं। और आने वाले समय में भी मैं एक वीडियो ऐसा लेके आऊँगा जिसमें हम क्रिश्चियन धर्म की जो ब्रांचेज हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि Protestant Reformation क्या है। तो जैसा कि मैंने बताया ऑलरेडी कि सिक्सटीन सेंचुरी का एक बहुत बड़ा आंदोलन था, जिसकी वजह से क्रिश्चियन धर्म में अंततः एक नई ब्रांच का जन्म होता है जिसको protestantism कहते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि क्रिश्चियन धर्म जो है आज का दुनिया का सबसे ज़्यादा फॉलो किया जाने वाला धर्म है। दुनिया की लगभग बत्तीस से तैंतीस प्रतिशत आबादी जो है इस धर्म को फॉलो करती है। तो आज जब आज आबादी की बात करें तो कैथोलिक रिलीजन को फॉलो करने वाले जो लोग हैं वो लगभग एक पॉइंट दो बिलियन के आसपास हैं और लगभग पाँच सौ पचास मिलियन के आसपास जो हैं वो इस नई ब्रांच protestantism को फॉलो करते हैं, जो कि लगभग सिक्सटीन सेंचुरी में ही इसका जन्म हुआ था। तो ये था, और ये एक नई doctrine के साथ लॉन्च हुई थी, नया तरीका था इनका काम करने का। और पुराने तरीके और नए तरीके में क्या डिफरेंस है, यानी क्रिश्चियन Catholic Church और जो protestantism के जो लोग हैं उनके बीच में क्या मतभेद थे, उसको भी लास्ट में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि कहाँ से ये शुरू हुआ, कौन कौन से वो रिफॉर्मर्स थे जिनकी वजह से ये आंदोलन जो है ये इसको हवा मिली। सबसे बड़ा नाम है वो है मार्टिन लूथर का। मार्टिन लूथर जो हैं उनको सबसे ज़्यादा श्रेय जाता है इस पूरे के पूरे प्रोटेस्टेंट Protestant reformation का, इनके बारे में हम ज़्यादा पढ़ेंगे। उसके बाद जॉन कैल्विन जो हैं ये एक फ्रेंच रिलीजियस रिफॉर्मर थे। ज्विंगलिंग जो थे ये एक यहाँ पे स्विट्जरलैंड के रिफॉर्मर थे, और हेनरी एट जो हैं ये इंग्लैंड के राजा हुआ करते थे उस समय। तो इन सभी लोगों ने अपने अपने देशों में जो है एक तरीके से एक धार्मिक सुधार आंदोलन की अलग अलग तरीके से नींव रखी, और ये पूरा का पूरा आंदोलन जो है वो कलेक्टिवली एक तरह से Protestant Reformation का हिस्सा बना, जो कि पूरे के पूरे यूरोप में फैला हुआ था उस समय पे। तो ये चीज़ें हैं, कैसे शुरुआत होती है इसकी बात करते हैं। उससे पहले ये देखेंगे कि उस समय से पहले जब ये reformation हुआ उससे पहले यूरोप की क्या हालत थी, क्या दुर्दशा थी, जिसकी वजह से ये जो है आंदोलन शुरू हुआ, एक धार्मिक सुधार आंदोलन हुआ। आप जानते हैं दोस्तों, कोई भी धर्म हो जब उसकी शुरुआत होती है तो वो बहुत ही सिंपल होता है, लेकिन समय के साथ साथ उसमें नए नए ट्रेडिशंस, नए नए रिचुअल्स जो हैं वो ऐड ऑन होते रहते हैं। उसके जो प्रीस्ट पादरी होते हैं अलग अलग धर्मों के, जो भी धर्म हो उसमें नई नई चीज़ें ऐड ऑन करते जाते हैं, जिसकी वजह से वो धर्म जो है वो कॉम्प्लेक्स बन जाता है, आम लोगों के लिए और मुश्किल हो जाता है उसको फॉलो किया जाना, और लोग जो हैं एक धर्म की जकड़न में आ जाते हैं। और ऐसा ही हुआ उस समय के यूरोप के इस पूरे के पूरे क्रिश्चियन धर्म के कल्चर में भी। यहाँ पे जो पूरी की पूरी पावर थी वो यहाँ पे जो है इनके पास आ गई थी, जो कैथोलिक चर्च था इसके पास। तो मेडेवल जो कैथोलिक चर्च था इसके पास ना केवल जो रिलीजियस मैटर की जो एक तरह से पावर है वो थी, बल्कि पूरी की पूरी जो पॉलिटिकल पावर है वो उसमें भी इसका ज़्यादा का ज़्यादा हस्तक्षेप हो गया था। जब मैं आपको होली रोमन एम्पायर का इतिहास पढ़ा रहा था तब मैंने आपको कहा था कि एक बहुत बड़ा डिबेट इस चीज़ पे था कि एम्परर ज़्यादा पावरफुल माना जाना चाहिए या फिर यहाँ पे पोप की ज़्यादा चलनी चाहिए। तो इसके ऊपर भी काफ़ी ब्लड शेड हुआ है, पूरे के पूरे यूरोप में बहुत लड़ाइयाँ हुई हैं, और लंबी लड़ाइयों के बाद जो है यहाँ पे अलग अलग जगहों पे कभी पोप के समर्थकों की जीत हुई, कभी यहाँ पे एम्परर्स के समर्थकों की जीत हुई। तो यहाँ पे जो एम्परर्स थे, जो बड़े बड़े राजा थे उस समय के, वो भी परेशान थे और वो भी पोप का सामना नहीं कर पाते थे। और यहाँ पे मैंने जब आपको रेनेसां के में पढ़ाया था कि पोप की अथॉरिटी कितनी पावरफुल थी कि वो साइंटिफिक डेवलपमेंट में भी बाधित करता था, इतना था। तो कैथोलिक चर्च जो है वो रीजन को ज़्यादा सपोर्ट नहीं करता था और वो ऑर्थोडॉक्स हो चुका था, बहुत ज़्यादा ट्रेडिशंस को ज़्यादा फॉलो किया जाता था। रिलीजियस मैटर्स में इस तरीके की हालत हो गई थी। ये Roman Catholic Church है जो कि रोम में है, इटली की राजधानी में है। तो इसमें ऐसी ऐसी चीज़ें हुआ करती थी कि ये जो बिशप होते थे, पोप होते थे, कार्डिनल्स होते थे, इनके ऊपर बहुत बड़े बड़े आरोप लगते थे, बहुत ज़्यादा ये करप्ट हो चुके थे। ऐसा माना जाता है कि ये लोगों को ए, मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें होती थी कि जो लोग हैं, जैसे आप जानते हैं कि कई लोग जाते हैं चर्च में अपने पापों का एक तरीके से प्रायश्चित करने के लिए, तो इंडल्जेंस कहते हैं उसको, पापों की जो माफ़ी है उसके लिए। तो इंडल्जेंस को बेचा जाता था, ऐसी चीज़ें की जाती थी। पोप कहते थे कि आपने जो पाप किए हैं उनको जो है आपको परिणाम ना भुगतना पड़े, आपको स्वर्ग में जाना है तो स्वर्ग की टिकट जो है वो बांटी जाती थी। ऐसी ऐसी चीज़ें हुआ करती थी। तो ये जो चीज़ें हैं लोगों को पता नहीं होता था कि जो पोप कह रहा है वो सही है कि गलत है। एक बड़ा रीज़न ये था कि जो होली बाइबल थी, जो कि एक सबसे बड़ा जरिया है Christianity को जानने का, ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट बाइबल्स जो थी वो उस समय लैटिन लैंग्वेज में थी, अवेलेबल थी ओनली। तो लैटिन लैंग्वेज में अवेलेबल होने की वजह से लोग जो हैं वो उसको इतना समझ नहीं पाते थे। पूरे के पूरे यूरोप में अलग-अलग जो है नेटिव लैंग्वेजेस बोली जाती थी, अपनी अपनी भाषाएं बोली जाती थी। लैटिन को इतना ज़्यादा नहीं बोला जाता था, लैटिन बहुत ही मुश्किल भाषा थी। जैसे भारत में संस्कृत भाषा बहुत मुश्किल थी, उसी तरीके से लैटिन भाषा जो है वो उस रीजन में मुश्किल थी। और लैटिन भाषा आप जानते हैं रोमन एम्पायर की है, वो स्टेट लैंग्वेज हुआ करती थी। तो लैटिन भाषा एक तरह से लैंग्वेज बैरियर बनी, जिसकी वजह से लोग जो हैं वो तो समझ नहीं पाते थे रिलीजन को, और पोप और जो बिशप्स और ये जो क्लर्जी लोग जो थे, ये जो प्रीस्ट जो थे, ये अपनी मनमानी करते थे और लोगों को समझाते थे कि हम जो कह रहे हैं वैसा कर लो वरना नरक में जाओगे, आपको बहुत ज़्यादा पनिशमेंट मिलेगा। तो बहुत ऐसी स्थिति खराब थी और यहाँ पे बहुत सारे कारण थे जिनकी वजह से reformation की ज़रूरत पड़ी, बेसिकली मैं ये कहना चाह रहा हूँ। तो उसके बाद ये जो धार्मिक सुधारक आंदोलनकारी थे, इन्होंने कहा कि भाई देखिए ऐसा है कि ये जो अभी तक रिलीजियस और पॉलिटिकल सत्ता जो है इसको आपने पूरी तरीके से इस पोप ने और ये जो Catholic Church है इसने अपने आप में ही समाहित करके रखा है। इसका रीडिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी है, सत्ता का री पावर का रीडिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी है। तो ये बात कही, तो ये बात ऑब्वियसली आप जानते हैं कि पोप की जो अथॉरिटी है उसको चैलेंज करने वाली थी, तो अथॉरिटी को चैलेंज पोप यहाँ पे स्वीकार नहीं करते, तो ऑब्वियसली एक कॉन्फ्लिक्ट होना ही था। तो यहाँ पे बहुत बड़े लेवल पे एक आपको वॉर देखने को मिलेगा जिसको थर्टी ईयर वॉर कहते हैं, जो कि यूरोप के इतिहास में उस समय का बहुत बड़ा वॉर था, जिसने मतलब एक तरीके से रिलीजियस वॉर था जिसको कहते हैं। तो पहले तो क्रूसेड्स हुए, आप जानते हैं कि दस ग्यारहवीं शताब्दी से लेके तेरहवीं शताब्दी के बीच में क्रूसेड्स हुए हैं, जिसमें जो पूरे के पूरे क्रिश्चियन जो देश थे उन्होंने मिलके यहाँ पे बार बार जेरूसलम के ऊपर अटैक किए हैं और जेरूसलम को अपने कंट्रोल में लेने के लिए लड़ाइयाँ लड़ी। उसके बाद ये स्थिति हो गई। तो कंटिन्यूअसली स्थिति ऐसी थी कि वॉर का दौर जी रहा था पूरा का पूरा यूरोप मध्यकाल में। इसीलिए मैंने आपको उस वीडियो में जिसमें हमने डार्क एज ऑफ यूरोप की बात की थी, तो मैंने ये बताया था कि एक बहुत ऐसी स्थिति थी जिसमें रिलीजन जो है वो भी ज़्यादा एक तरीके से ऐसा हो गया था कि लोगों के ऊपर हावी हो चुका था, वॉर भी बहुत हो रहे थे, पेंडेमिक्स भी आ रहे थे, जिसकी वजह से जो है यूरोप का वो दौर जो है उसको डार्क एज कहा जाता है कई बार। उसके अलावा और भी reformation के कुछ कारण आप देखना चाहें तो जिसमें सोशल कॉजेज जो हैं, जिसमें ह्यूमनिज्म, ये जो इंसान जो है उसको सेंट्रल आइडिया से एक तरह से साइड में धकेल दिया था। और ह्यूमनिज्म का जो आइडिया है वो आप जानते हैं कि रेनेसां में एक सेंट्रल आइडिया था कि जो यूनिवर्स का जो सेंटर है वो हर आदमी खुद होना चाहिए। तो उसके हिसाब से रेनेसां पीरियड के दौरान एक ऐसा ऑलरेडी आंदोलन चल रहा था तो वो भी एक इसके लिए पुश फैक्टर बना, इसको धक्का दिया इस रिफॉर्मेशन आंदोलन को। उसके अलावा आप जानते हैं कि चर्च में जो जो चीज़ें चल रही थी, उसके बाद जब लोगों के पास प्रिंटिंग प्रेस छप हो गई थी उस समय की, जो रेनेसां का पीरियड चल रहा था, मध्य काल का अंत जब आया था तो प्रिंटिंग प्रेस हो गई थी। बहुत सारे प्रिंटिंग की वजह से बाइबल की जो है ट्रांसलेशन हो गए थे। तो बाइबल का ट्रांसलेशन होने के बाद जब लोगों के पास बाइबल पहुंची तो लोगों को समझ में आया कि ये जो सच में ये जो पोप हैं, क्लर्जी हैं, ये जो बातें कह रहे हैं ये तो बाइबल में नहीं लिखी हुई हैं, जीसस क्राइस्ट की टीचिंग्स में तो ये चीज़ें नहीं हैं। तो इसलिए जो है लोगों को इस चीज़ से मोटिवेशन मिला और वो रिफॉर्मेशन की तरफ झुक गए। बहुत सारे जो पावरफुल मोनार्क्स थे वो भी बहुत ज़्यादा एक तरीके से परेशान थे पोप की अथॉरिटी से, क्योंकि पोप जो है बार बार उनके सामने पॉलिटिकली उनको चैलेंज करता था और पोप की जो पावर है वो बढ़ती ही जा रही थी, डोमिनेंस बढ़ती जा रही थी। इसीलिए पोप की सत्ता को हटाने के लिए बहुत सारे लोगों ने रिफॉर्मेशन आंदोलन को सपोर्ट किया। इकोनॉमिकल कॉजेज भी बहुत सारे हैं। बहुत सारे मर्चेंट्स जो थे उनको यहाँ पे बहुत ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ता था चर्च को, और बहुत सारे यूरोपियन किंग जो थे वो चर्च की वेल्थ से बहुत ज़्यादा एक तरह से जेलस फील करते थे कि चर्च जो है वो तो बहुत पावरफुल होता जा रहा है और हम इतने बड़े साम्राज्य के राजा हैं, हमारे पास इतना पैसा नहीं है, ये बात है। उसके बाद रिलीजियस एंगल जो है, जैसा कि मैंने कहा कि हर एक धर्म जो है आप देखते ही हैं कि समय के साथ साथ जो है वो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता चला जाता है और कॉम्प्लेक्स होने के बाद जो है उसमें कुछ ऐसे धार्मिक सुधार करने की ज़रूरत पड़ जाती है, या अगर सुधार नहीं किए जाएंगे समय के साथ साथ तो उस धर्म का ही एक तरह से पतन हो जाएगा। ऐसा भी हुआ है क्योंकि आप जानते हैं जैसे रोमन रिलीजन था, ग्रीक रिलीजन था, वो धीरे धीरे बहुत कॉम्प्लेक्स थे, बहुत ज़्यादा देवता उसमें फॉलो किए जाते थे, पॉलीथिस्टिक रिलीजन थे, लेकिन आने वाले समय में नहीं चले ना वो, धीरे धीरे उनका पतन हो गया। और बहुत सारे रिलीजन जो हैं जिन जिनका धीरे धीरे आप डिक्लाइन देखने को देख पाते हैं अगर उनमें सही समय के साथ साथ उसमें कोई चेंजेस ना होते हैं। तो रिलीजियस डिमांड भी थी उसमें कुछ चेंजेस करने की। स्टार्ट कब हुआ ये रिफॉर्मेशन? स्टार्ट रिफॉर्मेशन का टाइम माना जाता है 31 अक्टूबर 1517 को, जब मार्टिन लूथर ने अपनी 95 थीसिस को पब्लिश किया था। उस दिन से माना जाता है कि ये रिफॉर्मेशन का भाई डेट शुरू हो गई है। हालांकि ऐसा नहीं है कि मार्टिन लूथर से पहले कोई यहाँ पे मूवमेंट नहीं हुए, उनसे पहले भी बहुत सारे मूवमेंट हुए हैं जिसमें क्रिश्चियनिटी में एक तरीके से सुधार आंदोलन करने की कोशिश करी है बहुत से लोगों ने। लेकिन बहुत सारे रिफॉर्मर्स को यहाँ पे प्रोसिक्यूट किया गया, कैथोलिक चर्च के द्वारा उनको मारा गया, उनको एंटी क्राइस्ट का एक तरीके से टाइटल दे दिया गया, धब्बा दे दिया गया कि ये तो क्राइस्ट के खिलाफ हैं, इनको मारो, ये धर्म के विरोधी हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें हुई। लेकिन ये मार्टिन लूथर का जो आंदोलन है ये काफ़ी पॉपुलर हुआ और इसकी वजह से मार्टिन लूथर जो है उनको ही ज़्यादा श्रेय जाता है कि ये जो रिफॉर्मेशन आंदोलन है इन्हीं की शुरुआत से ही शुरू हुआ, जब इन्होंने ये 95 थीसिस लिखे। ये 95 थीसिस जो है ये क्या था, ये इन्होंने छाप दिया ओपनली खुद की प्रिंटिंग प्रेस में, और इन्होंने बाइबल का भी ट्रांसलेशन किया। इस 95 थीसिस में इन्होंने क्या कहा, इन्होंने मेनली ये जो लैटिन भाषा में, जर्मन भाषा में दोनों में लिखे गए और एक जो बिशप थे मेन के, उनको इनको भेज दिया, इनकी पूरी की पूरी एक तरीके से लिख के, और इस पूरी की पूरी 95 थीसिस में क्या कुछ लिखा हुआ था उसको हम डिस्कस करते हैं। इसका जो सबसे पहला आइडिया था वो था कि ये चर्च की जो पावर है उसको क्रिटिसाइज करता था। कहता था कि जो चर्च का काम करने का तरीका है, जो रवैया है, जिस तरीके से चर्च ने पूरे के पूरे रिलीजन के ऊपर अपनी एक तरीके से डोमिनेंस को इस्टेब्लिश कर लिया है और उन्होंने ये कह दिया है कि हम ही हैं धर्म के मालिक, हम ही को पता है सब कुछ, ये गलत है। उसके बाद इन्होंने कहा कि आप जो इंडल्जेंस को एक तरीके से बेचते हो, इंडल्जेंस क्या है, जैसे कि मैंने कहा था आपको कि ये ऐसे कहते थे कि एक तरीके से कोई भी व्यक्ति जिसने कोई पाप किया है उसको इंडल्जेंस को बेचा जाता था। कहा जाता था कि अगर आपको भगवान से आपके पापों की क्षमा चाहिए, क्षमा याचना चाहिए और आपको स्वर्ग में जाना है तो आप हम हमें कुछ पैसा दे दीजिए, हम आपके लिए कुछ प्रेयर करेंगे, मतलब पोप और जो क्लर्जी लोग हैं वो हम आपके लिए प्रे करेंगे। तो बड़े-बड़े मर्चेंट और जिनके पास धनवान लोग थे वो अपना पैसा देते थे और एक तरीके से स्वर्ग की टिकट जो है वो खरीदने की कोशिश करते थे। बेसिकली अपने पापों से वो मुक्त होना चाहते थे पैसा देके। तो ये जो तरीका है ये कहीं नहीं हो सकता, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। और आप जानते हैं ये चीज़ बहुत गलत है, ये बहुत बड़ा करप्शन है। अगर आप इसको रैशनल एंगल से भी सोचेंगे तो ये गलत ही है। तो गलत है तो इसलिए एक मार्टिन लूथर ने इस बात को बहुत ज़्यादा एक तरीके से क्रिटिसाइज़ किया और उसके बाद इनकी जो पॉलिसी थी पूरी की पूरी चर्च की, जो Roman Catholic Church था और उसके जो क्लर्जी थे, उसके जो पोप थे, उनको इन्होंने बहुत सिरे से खारिज किया कि आप जो बातें कह रहे हैं वो बहुत गलत हैं, ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है बाइबल में। क्योंकि ये कुछ खुद पढ़े लिखे व्यक्ति थे और ये जानते थे कि बाइबल में क्या लिखा हुआ है और ये पोप और ये जो अथॉरिटी में जो लोग हैं, ये जो बिशप हैं, जो क्लर्जी हैं, ये क्या कह रहे हैं। तो बेसिकली इन्होंने पोप की अथॉरिटी को ओपनली चैलेंज कर दिया, ओपनली चैलेंज कर दिया। उसके बाद इन्होंने जो हर तरीके की जो फॉरगिवनेस जिसको बेचा जाता था, खरीदा जाता था, उसको एक तरह से कहा कि ये तो आप गलत कर रहे हैं, भगवान की मर्जी है कि वो किसको क्षमा करते हैं, किसको सैल्वेशन देते हैं, किसको मुक्ति देते हैं, किसको स्वर्ग भेजते हैं, किसको नरक भेजते हैं। आप इसमें हस्तक्षेप करने वाले हो कौन? आप प्रीस्ट जो हैं, ये जो प्रीस्ट लोग जो हैं, ये जो पादरी जो है, पोप जो है, ये कहाँ से आ गया कि एक तरीके से ये ही भगवान को कन्विंस कर लेगा? तो आप जानते हैं कि उस पूरे के पूरे दौर में ये जो क्लर्जी थे, ये जो पोप थे, ये एक मीडियम बन गए थे, ईश्वर और मैन के बीच का मीडियम बन गए थे कि हम ही आपका डायरेक्ट कांटेक्ट करवाएंगे, आप डायरेक्टली ईश्वर से एक तरीके से कांटेक्ट नहीं कर सकते। तो इन्होंने इस बात को एक तरीके से खारिज कहा और उन्होंने कहा कि अगर आप भगवान में बिलीव करते हो, आप क्रिश्चियनिटी में बिलीव करते हो, जीसस में बिलीव करते हो, तो आपको इंडिविजुअल बिलीवर होना चाहिए। आपको किसी भी तरीके से इन चर्च पे, इन प्रीस्ट पे, पोप्स पे बिल्कुल भी डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। आपको अपनी स्पिरिचुअल गाइडेंस के लिए किसी और पे निर्भर होने की ज़रूरत नहीं है। आपको खुद ही एक तरीके से वो सेल्वेशन का जो रास्ता है वो ढूंढना पड़ेगा भगवान की भक्ति के रास्ते से और इसमें आपको किसी भी बीच के माध्यम की ज़रूरत नहीं है। आपको ऐसा नहीं है कि आपको पैसा देना पड़ेगा, आपको पोप के पास जाना पड़ेगा, कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। रिलीजन जो है वो इंडिविजुअल है और आपके खुद के कर्म के ऊपर डिपेंड करेगा और आप ईश्वर से किस तरीके से बात करते हैं। और अगर आपको अपने सिंस का, अपने पापों का एक तरीके से क्षमा भी चाहिए तो आप डायरेक्ट जाइए, चर्च में जाइए और उनके जीसस के सामने बैठ के और उनसे पर, अपने कन्फेशन कीजिए, ये बातें करिए। आपको पोप से एक तरह से माध्यम बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये बातें इन्होंने कही। और इस तरीके से बेसिकली रिलीजन को इन्होंने पूरी तरीके से इंडिविजुअल बनाने की कोशिश कर दी वहाँ पे। और जो बीच में जो पोप क्लर्जी और जो और दूसरे बिशप्स वगैरह होते थे उनकी सत्ता को, उनकी जो जो एक तरीके से डिपेंडेंसी थी जिन उनके ऊपर, उसको हटाने की बात इन्होंने पूरी तरीके से कर दी, जो कि ऑब्वियसली चर्च को बिल्कुल पसंद नहीं आने वाली थी और जो चर्च के समर्थक थे उनको ये बातें बिल्कुल पसंद नहीं आने वाली थी। इसीलिए क्या होता है, मार्टिन लूथर को बुलाया गया डाइट ऑफ वॉर्म्स में। अब आप कहेंगे डाइट ऑफ वॉर्म्स क्या है, वॉर्म्स कीड़ों की डाइट है क्या, ये खाना का है क्या, कीड़ों का खाना है क्या? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। डाइट मतलब उस समय की असेंबली हुआ करती थी। आप आज भी जानते होंगे कि डाइट जो है, डाइट नाम है एक पार्लियामेंट का, जापान की पार्लियामेंट का क्या नाम है, डाइट। और ये वॉर्म्स जो है ये शहर हुआ करता था उस समय जर्मनी में। तो डाइट ऑफ वॉर्म्स जो है यहाँ पे इनको बुलाया गया, समन किया गया। किसने बुलाया? होली रोमन एम्पायर के जो उस समय के एम्परर थे जिनका नाम था चार्ल्स फाइव, इन्होंने इनको बुलाया और कहा कि मार्टिन लूथर, जो बातें आपने कही हैं, पोप को जिस तरीके से आपने शर्मसार करने की कोशिश करी है, कैथोलिक चर्च को आपने एक तरीके से नीचा दिखाने की कोशिश करी है और क्रिश्चियनिटी के खिलाफ आपने बहुत सारी बातें बोली हैं, तो इसलिए आप अपनी जो सफाई में क्या कहना चाहोगे वो कहिए और उसके बाद आपको पनिश किया जाएगा। तो मार्टिन लूथर इनके सामने आते हैं और अपनी सफाई देते हैं और अपनी बातों को डिफेंड करते हैं। बिल्कुल भी माफ़ी मांगने के मूड में वो नहीं होते, माफ़ी मांगने से मना कर देते हैं। और उस समय जो पोप होते हैं लियो टेन जो होते हैं उस समय Roman Catholic Church के ये पोप हुआ करते हैं, हेड पोप होते हैं, ये भी इनको कहते हैं कि आप जो बातें कह रहे हैं वो गलत हैं। और सब लोग यहाँ पे बड़े-बड़े जो एम्पायर एम्परर्स थे वो आए थे उस समय। आप जानते हैं होली रोमन एम्परर के अंदर भी छोटे-छोटे किंगडम्स हुआ करते थे जिनके बारे में हम होली रोमन एम्परर में एम्पायर में पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे फाइनली जो है मार्टिन लूथर ने मना कर दिया, अपना जो बातें हैं उनसे वो पीछे नहीं हटे, अपनी बातों को उन्होंने डिफेंड किया। तो उसके बाद जो है एम्परर ने इनको कहा कि ये तो एक नोटेरियस हेक्ट्रिक है, ये तो धार्मिक विधर्मी है, इसने ये तो आदमी लायक ही नहीं है, इसको फॉलो किया जाना चाहिए, इसको यहाँ से हटा दो और इसके जो आइडियाज़ हैं उनको प्रोपोगेट करना हमारे देश के अंदर, हमारे एम्पायर के अंदर एक तरह से बैन है। तो मार्टिन लूथर को यहाँ से निकाल दिया गया और यहाँ से एक तरीके से एग्जाइल पे भेज दिया। तो मार्टिन लूथर की लाइफ अब खतरे में थी। मार्टिन लूथर अब अपने आइडियाज़ को प्रमोट नहीं कर सकते थे। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे, पॉलिटिक्स में भी ऐसे लोग थे, बहुत सारे ऐसे प्रिंसेस प्रिंस भी थे और ऐसे जो इलेक्ट्रोल थे जो कि इनको पसंद करते थे, इनके आइडियाज़ के समर्थक थे। उनमें से ही एक थे फ्रेडरिक थर्ड। ये एक नोबलमैन हुआ करते थे, सैक्सनी के इलेक्ट्रोल भी हुआ करते थे। इलेक्ट्रोल कौन होता था? जो होली रोमन एम्परर जो हुआ करता था उसको चुनने के लिए बहुत सारे इलेक्ट्रोल हुआ करते थे, प्रिंसेस हुआ करते थे, वो चुनते थे कि अगला जो एम्परर है वो कौन बनेगा। तो उसमें से एक ये थे फ्रेडरिक थर्ड। ये सिंपथाइज करते थे लूथर के आइडियाज़ को, तो इन्होंने इनको शरण दी, एक तरीके से पॉलिटिकल असाइलम दिया और इनको कहा कि आप यहाँ पे आके अपना काम कीजिए, अपने जो ल्यूथरिनिज्म का जो आइडिया है, जो अलग से आप क्रिश्चियनिटी की को परिभाषित करते हैं, उसको यहाँ पे उस पर अपना काम करो। तो यहाँ पे आके इन्होंने जो जर्मन भाषा में बाइबल है उसको ट्रांसलेट किया, पहले लैटिन भाषा में थी, उसके बाद इसको बहुत ही चीप प्राइस पे लोगों तक पहुँचाया क्योंकि इनकी खुद की प्रिंटिंग प्रेस थी, तो जिसकी वजह से जो आंदोलन है इसको काफ़ी बल मिला और लोगों को ये समझ में आया कि क्रिश्चियनिटी का एक्चुअल मीनिंग क्या है और बाइबल के ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट में क्या चीज़ें लिखी है, जीसस की जो टीचिंग्स हैं वो क्या हैं। ये चीज़ें यहाँ पे मार्टिन लूथर करने में सफल रहे। उन्हीं के साथ साथ कंटेम्प्रेरी और भी बड़े बड़े धार्मिक सुधारक आंदोलन आंदोलनकारी थे, जिसमें थे एक थे ज्विंगली। ज्विंगली जो हैं ये एक प्रीस्ट और फिलोसोफर हुआ करते थे स्विट्जरलैंड के। ये भी अपने दौर में पूरे के पूरे चर्च को, चाहे वो Roman Catholic Church है उसके जो बातें थी उनको क्रिटिसाइज करते थे और अपने चर्च में पादरी होते हुए इन्होंने बहुत सारे जो जीसस की जो ओरिजिनल टीचिंग्स है उनके ऊपर जोर दिया और कहा कि जो चीज़ें आज के समय परफॉर्म की जा रही हैं, जो प्रैक्टिसेस फॉलो की जा रही हैं, जो ट्रेडिशन फॉलो किया जा रहा है वो ओरिजिनल बाइबल में नहीं है। और बहुत सारे इनके आइडिया जो हैं, जैसे इंडल्जेंस को बेचना, जो जो कि जिसको गलत मानते थे, वैसे ही थे जैसे कि मार्टिन लूथर के थे, तो वैसी बातें करते थे। ये इरास्मस से काफ़ी प्रभावित थे, डेसिरियस इरास्मस जो कि रेनेसां पीरियड के एक बहुत ही बड़े थियोलॉजियन और एक बहुत बड़े ये फिलोसोफर हुए हैं। इनकी बातों को ये बहुत ज़्यादा मानते थे, इनकी बातों को ये लोगों तक प्रमोट करते थे। तो बेसिकली इन्होंने स्विट्जरलैंड के अंदर जो है रिफॉर्मेशन आंदोलन है उसको आगे बढ़ाया। उसके बाद एक और व्यक्ति आए जिनका नाम था जॉन कैल्विन, और इनके आइडिया की वजह से क्रिश्चियनिटी में रिफॉर्मेशन के साथ साथ एक और ब्रांच भी तैयार हो रही थी जिसको कहा जाता है कैल्विनिज्म। कैल्विनिज्म यानी कि क्रिश्चियनिटी को जॉन कैल्विन के चश्मे से देखना, कि जॉन कैल्विन ने जो फिलोसॉफी दी, जिस तरीके से उन्होंने क्रिश्चियनिज्म को, क्रिश्चियनिटी को एक्सप्लेन किया, वो कैल्विनिज्म है। और इन्होंने स्ट्रेस किया इस बात पे कि ईश्वर जो है वो ही सुप्रीम है और इंसान की जो डेस्टिनी है वो पहले से पहले प्री डेस्टिनी होती है। कोई भी प्रैक्टिस जो करता है तो उसकी उसको आप बदल नहीं सकते, आप अपनी डेस्टिनी को नहीं बदल सकते, इस चीज़ को इन्होंने कहा। तो आप इंटेलिजेंस वगैरह को आप है खरीदना नहीं चाहिए चाहिए उन चीज़ों को ये भी करते थे। कैथोलिक चर्च की जो अथॉरिटी थी उसको ये भी चैलेंज करते थे। और ये जो थे ये फ्रांस से थे। फ्रांस के Protestant Reformation को इन्होंने एक तरीके से हवा दी और वहाँ पे ये करते थे। पहले क्या है कि आप जानते हैं कि फ्रांस जो है वो बहुत ज़्यादा कैथोलिक चर्च को समर्थन देता था, बहुत ज़्यादा उसका एक तरीके से हितैषी बन के रहता था। लेकिन बाद में जब ये आंदोलन बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा है तो बाद में आने वाले समय में फ्रांस ने, फ्रांस की पॉलिटिकल अथॉरिटी ने भी जो है Protestant Reformation को ज़्यादा एक तरह से तर्ज दी है, उसको ज़्यादा पुश दिया है। यहाँ पे इन्होंने बहुत ज़्यादा मॉरलिटी को और इन चीज़ों को सपोर्ट किया और जो पूरे के पूरे ट्रेडिशंस जो थे और जो जिनकी वजह से जो पोप की अथॉरिटी पावरफुल हो रही थी, उनकी जो पॉलिटिकल अथॉरिटी थी उसको भी चैलेंज करने की इन्होंने बात कही। बात करते हैं इंग्लैंड की। इंग्लैंड में उस समय राजा हुआ करते थे हेनरी एट। हेनरी एट की क्या है कि बच्चा नहीं था, बेटा नहीं था, उनको मेल हेयर नहीं मिल रहा था। उनकी वाइफ जिनका नाम था यहाँ पे क्या नाम था उनकी वाइफ, कैथरीन इनकी वाइफ थी, उनको उनसे उनको बेटा नहीं मिल रहा था। अब आप ये जानते हैं कि बायोलॉजिकल फैक्टर ये है कि बेटा होने के लिए मदर जो है वो किसी भी तरीके से रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है, लेकिन ये बातें तो उनको पता नहीं थी ऑब्वियसली। तो वो कैथरीन से डिवोर्स लेना चाहते थे, दूसरी शादी करना चाहते थे ताकि उनको आने वाले समय में एक मेल हेयर मिल सके, उनका वंश आगे बढ़ सके और आने वाले समय में उनकी सत्ता संभालने के लिए एक राजा मिल सके, प्रिंस मिल सके। तो उसके लिए जो उस समय का पोप हुआ करता था, पोप जो है पोप क्लीमेंट सेवन जो हुआ करते थे, उन्होंने इनसे डिवोर्स दिलाने से मना कर दिया कि हम आपको कैथरीन से डिवोर्स नहीं दिलाएंगे। तो राजा के सामने ये चुनौती हो गई और उसका ईगो हर्ट हो गया। तो उसने क्या किया कि डिक्लेयर कर दिया 1534 में कि आने वाले समय में पूरे के पूरे रिलीजियस मैटर्स में और पॉलिटिकल मैटर्स में जो सर्वोपरि होगा वो होगा राजा, जो खुद खुद हेनरी एट है वही होगा सर्वोपरि, उसमें पोप की कोई हस्तक्षेप नहीं होगा और जो उसने कह दिया धार्मिक मैटर्स में या फिर पॉलिटिकल मैटर्स में वो उसी की चलेगी, पोप की नहीं चलेगी। तो पूरा का पूरा जो इंग्लिश चर्च है वो पूरी के तरीके से इंग्लैंड के राजा के अंडर लीडरशिप में आ गया। उसके बाद आप जानते हैं कि आने वाले समय में जो है धीरे धीरे करके इंग्लैंड में अलग अलग दौर में अलग अलग चीज़ें चल रही हैं। जैसे कि एडवर्ड सिक्स जो हुए हैं, इनके समय पे Protestantism के आइडियाज़ को आगे काफ़ी बढ़ाया बढ़ाया गया, कैल्विनिस्ट आइडिया को बढ़ाया गया। उसके बाद मैरी फर्स्ट जो है इनका टाइम आया तब कैथोलिक चर्च की टीचिंग्स को फिर से प्रमोशन मिला और जो प्रोटेस्टेंट आइडियाज़ हैं उनको दबाने की कोशिश करी गई। लेकिन बाद में फाइनली एलिजाबेथ फर्स्ट जब आई पंद्रह में, इन्होंने ये डिक्लेयर किया अपनी पूरी की पूरी रेन में, इन्होंने कहा, लंबे समय तक इन्होंने रूल भी किया, इन्होंने कहा कि हम मिडल वे चुनते हैं, मध्यम मार्ग चुनते हैं। मध्यम मार्ग ये वो वाला नहीं है जो कि हम देखते हैं बुद्धिज्म में। बुद्धिज्म में भी मध्यम मार्ग की बात करी थी, आप जानते हैं लॉर्ड बुद्धा ने, गौतम बुद्धा ने। तो ये मध्यम मार्ग वो नहीं है, ये मध्यम मार्ग है कि हम कैल्विनिज्म और कैथोलिज्म के बीच के मार्ग को चुनते हैं कि कैथोलिज्म को भी मानेंगे थोड़ा थोड़ा उनकी जो चीज़ें हमें पसंद आएंगी उनको भी मानेंगे और कैल्विनिज्म को भी मानेंगे। मतलब बेसिकली Protestantism और ये कैथोलिज्म जो का जो मिक्स्ड आइडिया है इसको हम इंग्लैंड में एक तरीके से फॉलो करेंगे और हमारा जो एक तरह से धर्म है पूरे के पूरे इंग्लैंड का वो मिडल वे पे चलेगा, मध्यम मार्ग जो है बीच का रास्ता हम चुन लेंगे। तो ये बात है, ये हेनरी सेकंड से लेके एलिजाबेथ फर्स्ट तक का जो इंग्लैंड का जो दौर है इसमें काफ़ी सारा काम हुआ है। प्रोटेस्टेंट जो आंदोलन है वो काफ़ी यहाँ पे अलग अलग तरीके से फैला। उसके बाद बात आती है कि ये तो इंग्लैंड का वो टाइम था जिसमें प्रोटेस्टेंट जो आंदोलन है वो चल रहा था, लेकिन अब क्या है कि आप जानते हैं कि कैथोलिक चर्च है वो इस चीज़ को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करने वाला था और कैथोलिक चर्च के जो समर्थक हैं वो भी बहुत सारे राजा हुआ करते थे, स्पेशली जो होली रोमन एम्परर हुआ करता था उस समय, हैब्सबर्ग डायनेस्टी जो थी ऑस्ट्रिया की, वो बिल्कुल भी समर पक्ष में नहीं थे प्रोटेस्टेंट्स के। तो इन्होंने इनके खिलाफ एक अभियान चलाया जिसको कहा जाता है काउंटर रिफॉर्मेशन आंदोलन। काउंटर रिफॉर्मेशन यानी रिफॉर्मेशन को इन्होंने काउंटर करना था और जो कैथोलिक आइडियाज़ हैं उनको एक तरीके से पावरफुल बना के रखना था। इसके लिए पहले तो इन्होंने जल्दी से एक तरह से रिकॉग्नाइज ही नहीं किया। कैथोलिक चर्च जो है वो थोड़ा स्लो हो गया। उन्होंने सोचा कि पहले भी तो बहुत सारे आंदोलन हुए हैं, उन उनकी तरह इनको भी हम दबा देंगे और लूथर के आइडियाज़ और ये कैल्विन के जो आइडिया हैं ये ज़्यादा नहीं टिकेंगे और धीरे धीरे करके शांत हो जाएंगे लोग। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और धीरे धीरे करके आगे आने वाले समय में इनको इनका जवाब देना पड़ा, इनकी बातों का जवाब देना पड़ा। जब लोग और बहुत सारे जो प्रिंस और बहुत सारे जो लोग हैं उन्होंने जब प्रोटेस्ट किया और प्रोटेस्टेंट्स को समर्थन दिया तो इनको फाइनली यहाँ पे कानून बनाने पड़े। 1545 के आसपास और पंद्रह के बीच में जो होली रोमन एम्परर हुआ करता था उसने ये कानून बनाया कि जो कैथोलिक चर्च के खिलाफ बोलेगा उसको हम मौत की सजा तक दे देंगे। ऐसी ऐसी बातें हुई जिसकी वजह से फाइनली एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट जो है वो ट्रिगर कर गया और फाइनली एक तीस साल तक लड़ाई चली जिसको बोलते हैं थर्टी ईयर वॉर। ये थर्टी ईयर वॉर जो है जिनको यूरोपियन वॉर ऑफ रिलीजन कहते हैं, ये बहुत ही ब्रूटल ब्लंट वॉर थे जिनकी वजह से बहुत सारे लोगों ने, लाखों की संख्या में लोगों ने अपनी जान गंवाई है, जिसमें एक तरफ थे कैथोलिक और दूसरी तरफ थे प्रोटेस्टेंट। और इसकी वजह से फाइनली ये जो वॉर खत्म हुआ, तीस साल का वॉर चला था ये, जिसके बाद एक ट्रीटी साइन हुई जिसको बोलते हैं ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया। ये जर्मनी में है जगह, वहाँ पे ये ट्रीटी हुई सोलह सौ अड़तालीस में। और इस तीस साल के वॉर में इतने लोग मारे गए हैं, जर्मनी की तो पच्चीस से चालीस प्रतिशत आबादी इस वॉर में मारी गई है। इतना बड़ा ये कॉन्फ्लिक्ट था और इतने लोगों की यहाँ पे जान गई है और बड़े-बड़े जो साम्राज्य हैं वो यहाँ पे एक तरह से उनका बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ आर्थिक तौर पे या एक तरीके से पॉलिटिकली उनकी सत्ता जो है वो वीक पड़ गई। और ये होली रोमन एम्पायर जो है ये भी वीक पड़ गया था, एम्पायर जो है वो भी वीक पड़ गया था आने वाले समय में, और हैब्सबर्ग डायनेस्टी जो है उसका धीरे-धीरे पतन हुआ। और ये वो उस समय का मैप है जिसमें आपको देखेंगे कि बहुत सारे जो देश हैं इस पूरे के पूरे रीजन में ये वॉर चला है। स्पेशली ये जो रीजन था ये होली रोमन एम्पायर का रीजन हुआ करता था।
इसमें आपको देखेंगे यहाँ पे रोम तो यहाँ पे है, रोम तो यहाँ पे है, Roman Catholic Church यहाँ पे है, लेकिन यहाँ पे ये वो इलाका है जहाँ पे उस समय रेनेसां चल रहा था और यहाँ पे यहाँ पे होली वॉर चल रहा था जिसमें रिलीजियस वॉर बोल सकते हैं। और फाइनली यहाँ पे वेस्टफेलिया में ये लड़ाई ख़त्म हुई और फ्रांस इसमें एक मेन भूमिका निभाता है। पहले फ्रांस जो है आप जानते हैं कैथोलिक चर्च का समर्थक होता था, लेकिन बाद में फ्रांस ताकतवर भी हो गया और उसने फाइनली जाकर प्रोटेस्टेंट्स को समर्थन दिया। तो फाइनली जो है ये जो है वॉर में प्रोटेस्टेंट जो है कहीं ना कहीं उनकी बात को मानना पड़ा। ऐसा नहीं है कि वॉर में किसी की बैटलफील्ड में किसी की हार या जीत हुई, लेकिन फाइनली इस वॉर को युद्ध विराम तो देना ही था। और ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया के दौरान ये तय किया गया कि हर एक प्रिंस को, हर एक राजा को इस चीज़ की छूट है कि वो कौन सा धर्म अपनाना चाहता है। वो चाहे कैथोलिक चर्च को कैथोलिक रिलीजन को सपोर्ट करे, चाहे वो लूथरनिज्म को सपोर्ट करे, चाहे वो कैल्विनिज्म को सपोर्ट करे। ये लूथरनिज्म और ये कैल्विनिज्म जो है ये प्रोटेस्टेंट रिलीजन ही थे एक तरीके से, अलग अलग थोड़े थोड़े बेसिक इनमें डिफरेंसेस थे, बाकी एक जैसे से ही थे। थोड़े ज़्यादा क्या डिफरेंस है उसको मैं सेपरेट वीडियो में पढ़ा दूंगा आपको किसी दिन। तो इसके बाद जो है फाइनली हर किसी को अपना खुद का धर्म अपनाने की छूट मिली। और यहाँ पे बेसिकली ये है कि धर्म की व्याख्या अपने अपने दृष्टिकोण से हर कोई कर सकता है। जैसे कि कहा था मार्टिन लूथर ने, तो मार्टिन लूथर के जो आइडियाज़ हैं उनकी कहीं ना कहीं जीत हुई यहाँ पे। उन्होंने कहा था कि धर्म जो है वो इंडिविजुअल है और हर कोई जैसा चाहे वैसे धर्म को इंटरप्रेट कर सकता है, वहाँ पे पोप की अथॉरिटी और इनकी अथॉरिटी की कोई ज़रूरत नहीं है। तो कैथोलिक आइडियाज़ की यहाँ पे वो रहा। और पोप की जो अथॉरिटी थी, पॉलिटिकल पावर थी, उसको बहुत ज़्यादा एक तरीके से धक्का लगा और पॉलिटिकली कमज़ोर हो गया जो उस समय Roman Catholic Church का जो पोप था वो, तो पेपेसी को ये धक्का था। उसके बाद पोप इनोसेंट टेन जो थे उस समय के पोप हुआ करते थे, इन्होंने काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया कि ये वेस्टफेलिया की जो ट्रीटी है इसमें हम बिलीव नहीं करते, ये तो बिल्कुल अनएथिकल है, ये तो नल एंड वॉइड है, इनवैलिड है, इनजस्ट है, ऐसी ऐसी बातें कही, लेकिन ज़्यादा लोगों ने ध्यान नहीं दिया। लोगों ने जिन्होंने ध्यान भी दिया तो उनका इतना मैटर किया नहीं। और यहाँ पे ये जो ट्रीटी है वेस्टफेलिया की ट्रीटी, इसने फाइनली यूरोप में एक बहुत बड़े कॉन्फ्लिक्ट को अंत किया। फाइनली यहाँ पे इन्होंने सब ने एग्री कर लिया कि ठीक है, कौन किस धर्म को अपनाना चाहता है उनकी अपनी अपनी मर्जी है। तो ये reformation आंदोलन था। इसकी लिगेसी की बात करें हम तो लिगेसी में बहुत सारे यहाँ पे पॉलिटिकल चेंज शिफ्ट मिलते हैं आपको। बहुत सारे जो पॉलिटिकल पॉलिटिशियंस थे जो कि पहले धर्म की अथॉरिटी को बहुत ज़्यादा मानते थे, पोप से डरते थे, वो धीरे धीरे करके अब नहीं डरते थे पोप से। आने वाले समय में यहाँ पे नॉर्दर्न पूरे के पूरे यूरोप में इतना बड़ा जब वॉर चला, तीस साल तक वॉर चलता है, तो आप जानते हैं कि लोगों को कितना नुकसान होता है। तीस साल में एक जनरेशन जो है वो अपना बहुत ज़्यादा कुछ खो देती है, बहुत कुछ खो देती है, चाहे वो आर्थिक रूप से, मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा विकारित हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो बहुत सारे इतने लंबे समय तक बहुत सारे लोगों को यहाँ पे प्रोसिक्यूट किया गया, लेकिन बेसिकली एक जनरेशन ने अपनी बलि दी है यहाँ पे इस धर्म में एक तरीके से सुधार आंदोलन करने के लिए।
ऐसे सामान्य तौर पे ये आंदोलन जो है वो नहीं कर, किया जाने लगा और बहुत सारे लोग इसमें मारे भी गए। लेकिन इसके कुछ पॉजिटिव्स भी आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें आपको इंटेलेक्चुअल और कल्चरल जो आइडियाज़ हैं उनका काफ़ी फ्लोरिशमेंट हुआ, लोग रीजन को सपोर्ट करने लगे। ऐसा नहीं है कि अंधा होके आदमी जो है वो पोप की बात को मान ले और कह दे कि हाँ पोप ने कह दिया ये है तो ठीक है, धरती नहीं घूमती तो नहीं घूमती, धरती फ्लैट है तो फ्लैट है, ऐसी बातें नहीं है। ऐसा कह दिया कि धरती जो है चक्कर नहीं लगाती, सूरज जो है धरती के चक्कर लगाता है, तो उसको बात को मान रखा था। लेकिन अब जो है लोग धीरे धीरे रेनेसां की वजह से, एज ऑफ इनलाइटनमेंट की वजह से, इस रिफॉर्मेशन की वजह से धीरे धीरे लोग जागरूक हो रहे थे, वो रीजन को सपोर्ट कर रहे थे। वो जो आज के जो आइडियाज़ हैं, चाहे डेमोक्रेसी की बात को, स्पेक्टिसिज्म, स्पेक्टिसिज्म यानी कि संदेह करना, संदेहवादी विचारधारा, इसके ऊपर सेपरेटली हम किसी दिन पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट विचारधारा है इसमें कि हर चीज़ पे आप डाउट करो, ये बात इन्होंने कही। कैपिटलिज्म के आइडियाज़ आने लगे, इंडिविजुअलिज्म की बात होने लगी, सिविल राइट्स की बात होने लगी और बहुत सारे ऐसे आइडियाज़ जो आज के समय आप देखते हैं और उनको हम वेस्टर्न आइडियाज़ कई बार वो कह देते हैं कि ये रिपब्लिक और ये आइडियाज़ जो हैं बहुत सारे, लेकिन सब जगह ही दुनिया के हर कोने में अलग अलग तरीके से चीज़ें चल रही थी। तो ये चीज़ें चल रही थी। उसके बाद कहा जाता है कि रिफॉर्मेशन हुआ, रेनेसां हुआ, उनकी वजह से फ्रेंच रिवॉल्यूशन जैसे बड़े आंदोलन हुए और रीजन की वजह से, साइंटिफिक आइडियाज़ को सपोर्ट की वजह से इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ, ऐसी चीज़ें हुई। यहाँ पे लिटरेसी जो है वो इंक्रीज हुआ, लोगों को धर्म को पढ़ने का, समझने का जो तरीका है वो काफ़ी बदला और उनके बाद वो जो ट्रेडिशंस और जो धर्म की जकड़न में लोग थे उनको निकलने भी में भी काफ़ी मदद मिली, तो वो समझने लग गए। अब बात करते हैं कैथोलिज्म और Protestantism की। एक ब्रीफ थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। अब समझते हैं कि फाउंडर कौन है। जीसस क्राइस्ट को फाउंडर माना जाता है, चाहे वो कैथोलिज्म की बात हो चाहे प्रोटेस्टेंट की बात हो। उसके बाद पीटर जो थे वो जीसस क्राइस्ट के बहुत ही इंपॉर्टेंट उनके फॉलोवर थे, डिसिपल डिसाइपल थे, तो उनको पहला पोप माना जाता है। ये Christianity में मैं पढ़ा चुका हूँ, इसलिए कहा जाता है कि पोप, पहले पोप जो थे वो पीटर थे और उसके बाद जो जितने भी पोप आए वो इसी पीटर के जो हैं वो फॉलोवर हैं, वो पीटर को ही फॉलो करते हैं। ये बात मानते हैं कैथोलिक्स जो कैथोलिज्म को फॉलो करते हैं। लेकिन प्रोटेस्टेंट मानते हैं कि पीटर जो हैं वो एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जो कि पोप रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में बाकी जो पोप हैं उनकी अथॉरिटी को हम नहीं मानते और किस कोई भी ऐसा चीज़ नहीं लिखी हुई है बाइबल में कि आने वाले समय में पोप जो होगा वही सुप्रीम अथॉरिटी होगा और वही पूरे के पूरे कैथोलिक रिलीजन को बताएगा कि रिलीजन को परिभाषित करेगा। ऐसी कोई भी बात यहाँ पे बाइबल में नहीं लिखी है, तो हम और जो पोप है उनकी अथॉरिटी को नहीं मानते हैं। लिटरल मीनिंग जो है कैथोलिक जो है शब्द है ये आया है ग्रीक एडजेक्टिव कैथोलिकिस का, जिसका मतलब होता है यूनिवर्सल। कैथोलिज्म का मतलब होता है यूनिवर्सल। और प्रोटेस्टेंट जो है शब्द वो प्रोटेस्ट से आया है, मतलब विरोधी, जिन्होंने विरोध किया। क्लर्जी जो है यहाँ पे पोप है, कार्डिनल्स हैं, यहाँ पे बिशप्स हैं, आर्की बिशप्स हैं, प्रीस्ट हैं, मॉन्क्स हैं, ये सब लोग होते हैं। वुमेन जो है उनको यहाँ पे रखा गया है, पहले यहाँ पे वुमेन्स को नहीं रखा गया था, बाद में रखा गया था। उसके बाद यहाँ पे जो है, यहाँ पे सिर्फ पास्टर्स होते हैं, एल्डर्स होते हैं और वो ये लोग होते हैं, इनकी अथॉरिटी इतनी होती नहीं है। पोप की अथॉरिटी को प्रोटेस्ट लोग जो हैं, प्रोटेस्टेंट लोग हैं, वो मानते नहीं हैं, ये मानते हैं। कन्फेशन जो करना होता है ईश्वर के सामने अपने पापों का प्रायश्चित करने के लिए, वो प्रीस्ट के रास्ते होता है, प्रीस्ट करवाते हैं कैथोलिज्म में। और यहाँ पे इंडिविजुअल होता है, जीसस के रास्ते होता है कि जीसस के सामने अपने पापों का प्रायश्चित कर लो, उनके सामने कन्फेस कर दो तो वो आपको हो सकता है माफ़ कर दें। इंटरप्रिटेशन की बात करें तो बाइबल, होली बाइबल जो है उसका जो इंटरप्रिटेशन है यहाँ पे पोप करता है कैथोलिक रिलीजन में, और यहाँ पे इंडिविजुअल इंटरप्रिटेशन होता है, हर व्यक्ति अपने हिसाब से धर्म को समझता है कि वहाँ पे जो जीसस जो चीज़ें कह रहे हैं उसका मीनिंग क्या है। स्क्रिप्चर की बात करें तो होली बाइबल जो है, जिसका ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट्स हैं, उनको तो मानते ही हैं, साथ में कुछ ट्रेडिशनल यहाँ स्क्रिप्चर को माना जाता है कैथोलिज्म में। लेकिन अगर प्रोटेस्टेंट की बात करें तो सिर्फ बाइबल को ही यहाँ पे ओनली स्क्रिप्चर माना जाता है। ये प्रोटेस्टेंट के व्यूज़ है। और आज के समय अगर दुनिया की फेथ्स को देखें, दुनिया भर में कौन कौन से रिलीजन फॉलो किए जाते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Roman Catholic रिलीजन जो है यहाँ पे North America, South America, Mid America इसमें फॉलो किया जाता है, यूरोप में फॉलो करते हैं। लेकिन बहुत सारी जो पॉपुलेशन है वो प्रोटेस्टेंट रिलीजन को भी फॉलो करती है, जो हल्के ब्राउन कलर में आपको देख रहे हैं। यहाँ पे कैथोलिक रिलीजन भी है, यहाँ पे यहाँ पे ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस भी हैं, अलग अलग क्रिश्चियनिटी के अलग अलग फेथ्स हैं, उनको लोग फॉलो करते हैं। और यहाँ पे अलग अलग भारत के रिलीजन देखो आप, यहाँ पे हिंदुइज्म है, भारत के बहुत सारे हिस्से में सिखिज्म भी फॉलो किया जाता है थोड़े से यहाँ पे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे रिलीजन फॉलो किए जाते हैं, इसको आप देख सकते हैं कहाँ पे कितना फॉलो किया जाता है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपको देखना हो तो। और <clears throat> अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक, शेयर और कमेंट सेक्शन में आप अपने आइडियाज़ को भी रख सकते हैं। साथ ही अगर आप Instagram से मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो आप वहाँ पे भी अपने व्यूज़ को शेयर कर सकते हैं। Telegram पे इन वीडियोज़ की पीडीएफ और इनसे रिलेटेड आपको अपडेट मिलती रहती है। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you in next lecture.